तो दोस्तों ये हमारे पास है S21fe और V27 हम करने वाले हैं इसका आज जूम टेस्ट और अपडेट दोनों फोन में आए हुए हैं, दोनों में है, सब कुछ कर चुके हैं और कर लेते हैं फटाफट टेस्ट, देखते हैं कि जूमिंग में कैसा काम करेगा। क्योंकि सैमसंग का फोन है और फिर नेक्स्ट लेवल का जूम जाता है, V27 इसको पिछाड़ता है, सब कुछ डिटेल में टेस्ट करेंगे। देर न करते चलते सीधा वीडियो पर।
तो ये है इन दोनों फोन का कैमरा इंटरफेस, अल्ट्रा वाइड पर सेट है। S21fe का 0.5x का अल्ट्रा वाइड ज्यादा मिलता है V27 से। और यहाँ पे मैं सामने बिल्डिंग देख रहा हूँ, यहीं पे जूम करने वाला हूँ, फोटोज हो सब कुछ सब कुछ चेक करेंगे। फोटो क्लिक हो गई है, फोटो को ओपन करता हूँ फिर दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ पे V27 नेचुरल मोड पर था, लेकिन फिर भी हाँ अच्छी खासी फोटोज ने ली है, लेकिन डिटेल मिस है। और यहाँ पे S21fe थोड़ा बेटर कलर्स ले रहा है, चाहे वो आसमान का हो जो रियल था, और बिल्डिंग का तो दोनों सिमिलर ही है, बल्कि V27 में थोड़ा ज्यादा डिटेल्स मुझे बिल्डिंग में देखने को मिल रही है जूम करने के बाद। बाकी दोनों कैमरे कम है, यहाँ पे दोनों में एडवांटेज है, किसी में कुछ सही है तो किसी में कुछ, मतलब दोनों ओवरऑल अल्ट्रा वाइड में अच्छे फोटोज ले लेते हैं, ज्यादा अच्छे नहीं लेते लेकिन हाँ ठीक ठाक फोटो लेते हैं। अब चलता हूँ मैं यहाँ से वन एक्स पर। अल्ट्रा वाइड आपने देखा, वन एक्स अगर जूम करूँ तब आपको अंदाजा होगा। तो यहाँ पे वन एक्स जूम मैंने कर दिया है, फोटो दोनों से क्लिक हो गई है। देखते हैं यहाँ पे फिर से वही रिजल्ट है। और V27 का नेचुरल मोड ऑन है, ये कुछ ज्यादा ही नेचुरल कर रहा है, लेकिन हाँ दोनों की फोटो अच्छी है। लेकिन अब डिटेल्स की बात करें तो S21fe थोड़ा ज्यादा डिटेल अच्छी ले रहा है। कलर्स के मामले में मुझे S21fe ज्यादा पसंद आए, बाकी दोनों फोटो अच्छी लिए, लेकिन हाँ वीवो कहीं ना कहीं थोड़ा सा मुझे डल फोटो या थोड़ा सा मतलब हल्का सा इसमें कमी है ही S21fe के मुकाबले वन एक्स पर। अगर मैं यहाँ पे एक और बार इसका टेलीफोटो जाता हूँ, क्योंकि S21fe में टेलीफोटो है लेकिन V27 में डिजिटल मिलता है आपको, देख लेते हैं। यहाँ पे थ्री एक्स है, ये टू एक्स। अब फोटो मैं क्लिक करता हूँ, फोटो हो गई क्लिक। अब मैं इसको ओपन करता हूँ तो यहाँ पे नेचुरल में ही खींचा है। तो यहाँ पे अब एक चीज मैं नोटिस कर पा रहा हूँ, दोनों में कलर डिफरेंस है। पेड़ पे आप देख सकते हो V27 थोड़ा ज्यादा मतलब हरे की तरफ जा रहा है, लेकिन S21fe बिल्कुल रियल और एक बैलेंस फोटो ले रहा है, चाहे वो बिल्डिंग की हो, आसमान हो, या वहां पे कोई कलर हो, या जो आपको ये ब्रिज पर स्ट्रिप दिख रही है ये हो, सब कुछ अच्छे से इसने मेंटेन करके रखा है। लेकिन V27 बिना टेली फोटो लेंस के काफी अच्छी फोटो लेता है और यहाँ पे देख सकते हो कोई कमी नहीं है फोटोज में। दोनों फोन के फोटो अच्छे हैं, लेकिन थोड़ा सा better S21fe definitely है। अब मैं थोड़ा सा और जूम करता हूँ तब आपको अंदाजा होगा। यहाँ पे ये सामने है, मैं ले जाता हूँ यहाँ पे five X zoom V27 में, यहीं पे S21fe को भी फाइव एक्स कर लेता हूँ। यहाँ पे 5.1 मतलब ऑलमोस्ट मैं फाइव एक्स कर देता हूँ, तो यहाँ पे ये फाइव एक्स जूम हो गया है। अब मैं यहाँ पे फोटो क्लिक करता हूँ, अब आपको अंदाजा होगा कि फाइव एक्स पर कैसी डिटेल्स आ रही हैं। तो अगर मैं फोटो ओपन करूँ तो यहाँ पे देख सकते हो कि हाँ, अब मैं एक चीज कह सकता हूँ कि S21fe ज्यादा डिटेल ले रहा है, चाहे वो विंडो हो चाहे वो कलर्स हो, क्योंकि यहाँ पे V27 में थोड़ा सा नॉइज या थोड़ा सा क्वालिटी लॉस देखने को मिल रहा है। अगर आप नोटिस कर पाओगे विंडो पे तब आपको आइडिया होगा। यहाँ पे 5x पर S21fe ने ज़्यादा अच्छे कलर्स लिए हैं, ज़्यादा अच्छी डिटेल लिया है, ज़्यादा अच्छा इसने डिटेल और ओवरऑल S21fe ज़्यादा अच्छा है V27 के मुकाबले। अब मैं अब थोड़ा और जूम करूंगा, अब देखता हूँ यहाँ पे मैं इसको ले जाता हूँ यहाँ पे 10x और V27 में 10x हाईएस्ट जूम है, यहाँ पे आपको 10x ही मिलता है। चेक करते हैं, फोटो क्लिक हो गई दोनों के 10x पर। अब देखते हैं फोटोज, यहाँ पे फिर से वही बात है, डिटेल्स में आपको ज़्यादा S21fe बेटर लगेगा, जहां की आपको यहाँ पे काफी ज्यादा नॉइज मिलेगा। देख सकते हो यहाँ पे फर्क देखो, S21fe बहुत बेटर है V27 के मुकाबले। दोनों में 10x में कोई टेलीफोटो नहीं है, डिजिटल दोनों जूम है, लेकिन फिर भी S21fe अच्छी डिटेल्स ले रहा है और फोटो को अच्छे से प्रोसेस कर रहा है। तो ये चीज अच्छी बात है S21fe की और सैमसंग की, खासकर कि सैमसंग जूमिंग के मामले में काफी ज्यादा आगे है सारे फोन में, चाहे वो कोई 120x का फोन हो जूम का, चाहे जो हो S21fe हो या S24 S23 Ultra हो, जूमिंग में सब नेक्स्ट लेवल के ही काम कर रहे हैं। यहाँ पे आपको अंदाजा होगा कि फोटोज में चाहे कोई फोटो हो, सब में जूमिंग अच्छी खासी S21fe अच्छे से ले रहा है। अब मैं इसको जूम करता हूँ हाईएस्ट, जो कि S21 में बहुत ज्यादा जूम मिलता है, तो है 30x, काफी ज्यादा है। किसी फोन में भी आप, आपको 30x का जूम ज्यादातर तो देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पे मैं करने की कोशिश करता हूँ, तो अगर मैं जूम यहाँ पहले तो अल्ट्रा वाइड पे जाता हूँ 1x, यहाँ देखो 10x तक ही इसमें है V27 में, लेकिन S21fe की बात करूँ यहाँ पे देख सकते हो ये काफी 30x का जूम चला गया है और उस हिसाब से भी इसने अच्छी ही फोटो ली है, क्योंकि 30x काफी ज्यादा होता है। फोटो देखो सेम चीज, हाँ नॉइज है काफी ज्यादा, लेकिन हाँ आप आराम से देख सकते हो कि सामने विंडो है, मतलब सब कुछ यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद मैं आपको एक और चीज जूम करके दिखाऊंगा, तब आपको आइडिया होगा, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा आपका सारे कंफ्यूजन। देखो ये अल्ट्रा वाइड पे है, अल्ट्रा वाइड है, ये जो ब्रिज देख रहे हो इस पे जूम करके दिखाने वाला हूँ आपको डिटेल्स। ये है 1x, ये है इसका telephoto three x two x, photo click हो गई है और अब ओपन करता हूँ तो यहाँ पे देखो टेलीफोटो और ये वन एक्स, वन एक्स हो या टेलीफोटो हो, दोनों की डिटेल्स अच्छी ही होती है, बल्कि इसमें टेलीफोटो आपको मिलता भी नहीं है V27 में, लेकिन डिजिटल ही इसने काफी अच्छे से फोटो को क्लिक कर लेता है, प्रोसेस करता है। ये चीज मैं बोलूंगा V27 में अच्छी चीज लगी मुझे, चाहे वो V29 हो या 27 हो, सब में सेम चीज है। यहाँ पे आपको आइडिया होगा। हाँ कलर्स डिटेल्स में ज्यादा बेटर आपको V27 से S21fe मिलेगा। देखो डिटेल्स में यहाँ पे मिसिंग है V27 थोड़ा सा, लेकिन S21 काफी अच्छे से देता है क्योंकि टेलीफोटो ही एडवांटेज है। अब मैं करता हूँ यहाँ पे अल्ट्रा वाइड, अल्ट्रा वाइड पे एक फोटो क्लिक करता हूँ, अब आपको आइडिया होगा दोनों पे अल्ट्रा वाइड है। फोटो को क्लिक कर लिया, अब दिखाता हूँ। यहाँ पे अल्ट्रा वाइड में आपको फिर से एक चीज देखने को मिलेगा, वॉश आउट हो गया है V27 में स्काई, और जो कि S21fe में जो था रियल था वही आया है। बल्कि S21fe में आपको कैमरा कम देखने को मिलता है, लेकिन फिर भी इसने अच्छे से प्रोसेस करता है, फोटो काफी अच्छे से खींचता है, चाहे अल्ट्रा वाइड हो, वन एक्स हो, थ्री एक्स हो, सबका कलर सेम होता है, कलर चेंजिंग बिल्कुल भी नहीं होती है इनके फोटोज में। फोटोज में S21fe थोड़ा सा बेटर ही V27 से परफॉर्म किया है, तो यहाँ पे S21fe विनर है फोटोज में। लेकिन अब वीडियो की बारी आई है तो यहाँ पे ये है four K thirty, four K thirty दोनों में करा है।
लेकिन एस ट्वेंटी वन में एडवांटेज है अल्ट्रा वाइड फोर के थर्टी पर शूट कर सकते हो, जो कि आपको टेन एट्टी पी पर ही यहाँ पे वी ट्वेंटी सेवन में मिलता है। मैंने दोनों को टेन एट्टी पी फोर के रखा है, मतलब दोनों को टेन एट्टी पी ही रखा है, full H D. Ultra wide है, यहाँ ये वन एक्स है वीडियो में, और इसके बाद अल्ट्रा वाइड कलर देखो चेंज कैसे होता है, लेकिन एस ट्वेंटी वन एफ का आपको देखना कि यहाँ कलर चेंज नहीं होता है। ये अल्ट्रा वाइड और मैं भी करने वाला हूँ वन एक्स। यहाँ पे कलर देखो दोनों में आपको बहुत डिफरेंस दिखेगा कलर में, वीडियोस के मामले में स्काई वगैरह देखो बहुत ज्यादा। और यहाँ थ्री एक्स टेलीफोटो है ये, और इसमें देखो यहाँ पे दोनों में एडवांटेज है, मतलब एस ट्वेंटी में आपको टेलीफोटो मिलता है, लेकिन वी ट्वेंटी सेवन भी काफी अच्छा किया है। कलर चेंज होता है वी ट्वेंटी सेवन में, ये देखो कलर चेंज हुआ, लेकिन एस ट्वेंटी वन एफ का वही कलर जो था अल्ट्रा वाइड पे वही था टेलीफोटो पे, वही वन एक्स, ये डिफरेंस है इसमें। बाकी हाँ कलर में यहाँ पे आपको अंदाजा होगा ज्यादा better colour S twenty one F E का ही आ रहा है, बल्कि यहाँ पे डिटेल्स भी अच्छी हैं और फुल एच डी पर है, तो यहाँ ओवरऑल आपको सही क्वालिटी देखने को मिल रही है। और आप वीडियो में फिल्टर वगैरह भी लगा सकते हो एस ट्वेंटी वन एफ में, ये भी काफी अच्छी चीज़ है, लेकिन अगर आपको लगाना है तो ये चीज़ है। यहाँ पे देखो कलर्स के मामले में आपको टेलीफोटो में थोड़ा ज्यादा जूम मिलता है क्योंकि थ्री एक्स है एस ट्वेंटी वन एफ में, लेकिन टू एक्स है वी ट्वेंटी सेवन में। यहाँ पे ये सारे चीज इसमें है। तो ओवरऑल कैमरे के मामले में मैं बोलूंगा अगर आपको कैमरा फोन चाहिए तो एस ट्वेंटी वन एफ से बेटर कोई नहीं है, क्योंकि यहाँ पे डिटेल्स देखो, क्लोजअप शॉट देखो, क्लोजअप में भी यहाँ पे काफी अच्छी वीडियोस मतलब आप बना ही सकते हो। फोटो की बात करें, फोटो खींच के दिखाता हूँ आपको यहाँ पे क्लोजअप की, तो देखो दोनों के फोटो अच्छे हैं, लेकिन कलर्स में हल्का डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा एस ट्वेंटी वन एफ ई में। तो यहाँ पे दोनों के कलर्स अच्छे आते हैं, लेकिन एस ट्वेंटी वन एफ ई में थोड़ा सा बेटर ही आता है कलर्स के मामले में। Overall S twenty one F E winner है, चाहे वो वीडियो हो, क्लोजअप शॉट हो या यहाँ पे फोटो की जूमिंग हो, सब में S twenty one F E clear winner.
Video पसंद आई हो, चैनल अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, लाइक कमेंट भी कर सकते हो। तो गाइस मिलते हैं किसी और नई वीडियो के साथ।